Welcome to Vertex DBG Education YouTube channel. Vertex DBG education के यूट्यूब चैनल में आप सभी स्टूडेंट्स का बहुत बहुत स्वागत है। और आज इस वीडियो में जो टॉपिक हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो class 10th की साइंस से होगा, Chemistry के सेक्शन से। Metals Non-Metals नाम का चैप्टर है जिसमें से टॉपिक ions यानी चार्ज्ड पार्टिकल्स के बारे में आज हम बात करेंगे, कैटायंस और एनायंस की। ये टॉपिक भी काफी लोगों में कंफ्यूजिंग हो जाता है, तो इसको क्लियर किया जाएगा आज। चलो इस वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन शुरू करने से पहले आप सभी को मैं कहना चाहूंगा कि अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को अपने साथ जोड़ा नहीं है तो बहुत गलत किया है। जल्दी से जल्दी इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आप हमारा कोई भी वीडियो अपडेट मिस नहीं कर सकें। ठीक है, तो आज जो टॉपिक हम स्टार्ट करने वाले हैं वो है cations and anions, जिसको हम चार्ज एटम्स भी कहते हैं। आयन से ये class 10th की साइंस से, Chemistry के सेक्शन से, metals and non-metals से हम इसको डिस्कस करेंगे। और आप देख रहे हैं Vertex DBG Education, India's best online educational platform. ठीक है, चलो इसको शुरू करते हैं हम और स्टार्ट करते हैं हम इस चीज से कि ions होते क्या हैं। लेकिन ions को समझने से पहले हमको एटम्स को समझना पड़ेगा। एटम की बात करें तो उसका डेफिनेशन क्या है? स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ मैटर। ठीक है, तो एटम क्या है? स्मॉलेस्ट यूनिट है मैटर का, which take parts in a chemical reaction. एक किसी भी मैटर का, किसी भी पदार्थ का, सब्सटेंस का सबसे छोटा यूनिट जिससे वो पदार्थ, ये सब्सटेंस या मैटर बना है, और ये हिस्सा लेता है किसमें? केमिकल रिएक्शन में हिस्सा लेता है। इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है बट केमिकली अनस्टेबल होता है, except inert gases and inert metals. तो ये क्या है आपको? ये बेसिकली इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है। इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होने का मतलब ना तो उस पे कोई पॉजिटिव ना नेगेटिव चार्ज होता है, क्योंकि पार्टिकल्स चार्ज्ड भी होते हैं। हम सभी जानते हैं कि एक एटम तीन चीजों से बना होता है, थ्री सब एटॉमिक पार्टिकल्स से बना होता है, इलेक्ट्रॉन्स, प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स, जिसमें इलेक्ट्रॉन नेगेटिवली चार्ज्ड होते हैं, प्रोटॉन्स पॉजिटिवली चार्ज्ड होते हैं और न्यूट्रॉन पे कोई चार्ज नहीं होता है, न्यूट्रल होता है। तो एक नॉर्मल एटम में टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटॉन्स हमेशा बराबर होते हैं, यानी जितना प्रोटॉन है उतना ही इलेक्ट्रॉन होगा। नतीजा यह होता है कि ओवरऑल चार्ज या नेट चार्ज पूरे एटम पे जीरो हो जाता है। इसीलिए हम कहते हैं कि इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है एक एटम। लेकिन केमिकली अनस्टेबल होता है। अब जब मैं केमिकली अनस्टेबल कहता हूं तो इसका मतलब है कि उसके लास्ट शेल में आठ इलेक्ट्रॉन्स नहीं है, वो या तो लूज करेगा या गेन करेगा या शेयर करेगा उस ऑक्टेट को पूरा करने के लिए, यानी लास्ट शेल में आठ इलेक्ट्रॉन्स को पूरा करने के लिए। हालांकि इनर्ट गैसेस और इनर्ट मेटल्स की बात करें, जैसे गोल्ड हो गया, प्लैटिनम हो गया, ये आपको स्टेबल रहते हैं, रिएक्ट नहीं करते हैं। ठीक है, अब हम बात करते हैं ions की। तो एटम समझ में आ गया। अब आयन की जब बात करते हैं तो हम कहते हैं electrically charged atom is called an ion, यानी एक आयन क्या है, वो एटम ही है, लेकिन वो एटम इलेक्ट्रिकली चार्ज्ड हो गया है, यानी उस पर कोई पॉजिटिव या नेगेटिव चार्ज आ जाता है। और ये होता क्यों है? It is formed when an atom either loses or gains one or more electrons. तो एक एटम आयन कब बनेगा? जब वो एटम या तो इलेक्ट्रॉन, एक या एक से ज्यादा इलेक्ट्रॉन को लूज करेगा या गेन करेगा, और जब वो ऐसा करेगा तो प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन की तादाद घटेगी बढ़ेगी। अगर वो लूज करता है इलेक्ट्रॉन को तो प्रोटॉन ज्यादा हो गया, इलेक्ट्रॉन कम हो गया, और अगर वो गेन करता है इलेक्ट्रॉन को तो इलेक्ट्रॉन ज्यादा हो गया, प्रोटॉन कम हो गया, और इसी वजह से उस पर चार्ज आ जाता है। और फिर हम कहते हैं कि एटम एटम नहीं रहा, आयन बन गया। ठीक है, चलो अब हम इसको देखते हैं कि ions कितने तरह के होते हैं, हम उसकी भी बात करते हैं। तो based on transfer of electrons ions can be classified into two types. अब इलेक्ट्रॉन्स के ट्रांसफर यानी आदान प्रदान की बात करते हैं, लॉस या गेन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं। हम ions को दो कैटेगरी में बांट सकते हैं, दो टाइप में बांट सकते हैं। एक होता है कैटायन और दूसरा होता है अनायन। कैटायन जो होता है ये पॉजिटिवली चार्ज्ड आयन होता है और एनायन नेगेटिवली चार्ज्ड आयन होता है। अब इनका नाम कहां से आया? कैटायन आपको रिलेट होता है कैथोड से, ठीक है, कैथोड से, जो कि क्या होता है, नेगेटिव साइड होता है टर्मिनल का, इलेक्ट्रिक टर्मिनल का। और एनायन का नाम हम रिलेट करते हैं एनोड से, जो कि क्या होता है, पॉजिटिव साइड होता है टर्मिनल का या सर्किट का। अब हम नोटिस क्या कर रहे हैं कि कैथोड जो है वो तो नेगेटिव साइड है, लेकिन आयन आपका पॉजिटिवली चार्ज्ड है, और एनोड जो है वो तो पॉजिटिवली चार्ज, पॉजिटिव साइड है, लेकिन आयन आपका नेगेटिव चार्ज है। तो हम ये इसका नाम इस तरह से रखते हैं कि जो आयन नेगेटिव इलेक्ट्रोड की तरफ अट्रैक्ट हो तो उसको हम कैटायन कहते हैं। और ऐसा कब होगा? जब ये खुद पॉजिटिवली चार्ज होगा तो ही नेगेटिव कैथोड नेगेटिव इलेक्ट्रोड की तरफ जाएगा, तो हम इसका नाम कैटायन रख देते हैं। और एनायन नेगेटिवली चार्ज है तो ही ये पॉजिटिव की तरफ जाएगा, इसलिए हम इसका नेगेटिवली चार्ज आयन को एनायन नाम रख देते हैं। क्लियर है?
तो पहले हम बात करते हैं कैटायंस के बारे में। अब कैटायंस क्या है? These are positively charged ions, यानी पॉजिटिवली चार्ज्ड ions को हम कैटायंस कहते हैं। These are formed when an atom loses one or more electrons. ये कब बनते हैं? जब एक एटम एक या एक से ज्यादा इलेक्ट्रॉन को लूज कर देता है, उसके पास से वो चला जाता है। Now losing, uh, electron, ठीक है, losing of electrons is a property of metals. अब ये लॉस जो है इलेक्ट्रॉन्स का, ये क्या है? मेटल्स की प्रॉपर्टी है, उसका एक वजूद है, उसका एक कैरेक्टरिस्टिक है। मेटल्स ही लूज करते हैं इलेक्ट्रॉन, इसलिए only metals can form cations. तो कैटायंस आपको मेटल्स ही फॉर्म करते हैं। हाउएवर कुछ एक्सेप्शंस हैं जहां पर नॉन मेटल्स भी कैटायंस की कैटेगरी में आ जाते हैं। तो याद रखिएगा कैटायन क्या है? These are positively charged ions, metals cation बनते हैं, और ये तब बनता है जब एक मेटल या एक मेटल का एटम एक या एक से ज्यादा इलेक्ट्रॉन को लूज करता है। क्लियर है? ठीक है। अब ये भी समझ गए हम कि भाई कैटायन क्या होता है, कैसे बनता है। अब हम देखते हैं फॉर्मेशन कि कैटायन बना कैसे। ठीक है, तो हम यहां बात करेंगे फॉर्मेशन ऑफ कैटायंस की। सबसे पहले एग्जांपल हम लेते हैं सोडियम एटम का। यहां पर अब जब सोडियम एटम की बात की जाए तो सोडियम मेटल फॉर्मूला होता है Na, एटॉमिक नंबर होता है 11। ठीक है, 11 का मतलब है दो इलेक्ट्रॉन इसके अंदर वाले के शेल में, आठ इलेक्ट्रॉन एल शेल में और एम में एक इलेक्ट्रॉन। ठीक है, अब यहां हम देखते हैं कि प्रोटॉन 11 है, इलेक्ट्रॉन भी 11 है, इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है बट केमिकली अनस्टेबल है। क्यों? क्योंकि इसको आखिरी शेल में सात इलेक्ट्रॉन और चाहिए आठ पूरा करने के लिए, लेकिन सात इलेक्ट्रॉन लेना इसके लिए बहुत मेहनत का काम है। इजी क्या है इसके लिए? इस एक इलेक्ट्रॉन को लूज कर देना। ठीक है, तो ये क्या करता है? लूजेस वन इलेक्ट्रॉन, और जैसे ही इलेक्ट्रॉन लूज होता है ये आखिरी वाला शेल खत्म हो जाता है। अब इसके पास इलेक्ट्रॉन कितना बचा? सिर्फ 10 बचा, क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन इसने लूज कर दिया। प्रोटॉन अभी भी 11 है, ओवरऑल चार्ज इसके पास पॉजिटिव 1 आ जाता है। अब ये क्या हुआ? पॉजिटिवली चार्ज्ड हो गया लेकिन केमिकली स्टेबल हो गया। ठीक है, तो यहां पर आपका जो सोडियम मेटल है, सोडियम एटम है, वो किसमें आ गया? सोडियम आयन में। हम इसको लिखेंगे Na प्लस, चार्ज को इस तरह से दिखाएंगे तो ये सिंबल आपको सोडियम आयन का हो गया। अब यहां पर तो एक इलेक्ट्रॉन लूज हो रहा है, एक से ज्यादा भी हो सकता है। जैसे हम मैग्नीशियम आयन की बात करते हैं तो मैग्नीशियम एटम फॉर्मूला होता है Mg, एटॉमिक नंबर 12, वैलेंसी और वैलेंस इलेक्ट्रॉन हो गया 2। मेटल के केस में जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन है वही वैलेंसी कहलाता है उस पर्टिकुलर एटम की। अब यहां पर हम देखते हैं कि दो इलेक्ट्रॉन्स अंदर के के शेल में, आठ इलेक्ट्रॉन एल शेल में और दो इलेक्ट्रॉन्स एम शेल में। अब यहां पर दो इलेक्ट्रॉन्स है, इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल तो है ये, लेकिन केमिकली अनस्टेबल है। क्यों अनस्टेबल है? क्योंकि इसको अभी भी छह इलेक्ट्रॉन्स और चाहिए आउटर शेल में ऑक्टेट पूरा करने के लिए। अब छह इलेक्ट्रॉन इसके लिए लेना बहुत बड़े पहाड़ की बात है। इजी क्या है, दो इलेक्ट्रॉन को लूज कर देना। तो ये क्या करता है, इन दोनों इलेक्ट्रॉन्स को लूज कर देता है। जैसे ये हुआ, ये वाला शेल खत्म हो जाता है और फिर ये दस इलेक्ट्रॉन टोटल इसमें बच गए। अब बारह प्रोटॉन दस इलेक्ट्रॉन, तो ओवरऑल चार्ज क्या हुआ इसके ऊपर, पॉजिटिव टू हो गया। अब ये पॉजिटिवली चार्ज्ड हो गया और केमिकली स्टेबल हो गया, ठीक है। तो यहां पर इसका जो सिंबल आ जाएगा आपको वो एम जी टू प्लस आ जाएगा, यानी दो पॉजिटिव चार्ज इस पर है। तो ये मैग्नीशियम का आयन हो गया। अब यहां पे तो दो इलेक्ट्रॉन्स की बात करते हैं हम। अब आपको ऐसे एटम्स भी हैं जहां पर तीन इलेक्ट्रॉन्स आपको मूव हो जाते हैं, जैसे एल्यूमिनियम का आयन है, तो aluminium atom A L atomic number तेरह, वैलेंसी और वैलेंस इलेक्ट्रॉन दोनों ही थ्री। अब यहां पर इसको अगर आउटर शेल की बात करें तो आउटर शेल में पांच इलेक्ट्रॉन्स की जरूरत है ऑक्टेट पूरा करने के लिए। स्टिल पांच इलेक्ट्रॉन लेना बहुत बड़ी मुसीबत है इसके लिए। ये इजी क्या समझता है, इन तीनों ही इलेक्ट्रॉन्स को लूज कर देता और ये वाला शेल खत्म। अब इसने कितना लूज किया, तीन इलेक्ट्रॉन लूज किया तो दस इलेक्ट्रॉन बचे इसके पास। ओवरऑल चार्ज इसके पास प्लस थ्री हो गया और फिर इसका जो सिंबल बनेगा वो L A L three plus, ठीक है। हाँ, अब एक चीज याद रखना कि maximum charge that a cation can have is plus three, यानी अब अगर चार हो जाएंगे वैलेंस इलेक्ट्रॉन तो फिर वो शेयर करेगा एलिमेंट, वो लूज नहीं करेगा। यानी एक, दो या तीन, या तो एक इलेक्ट्रॉन लूज करेगा या दो इलेक्ट्रॉन लूज करेगा या तीन इलेक्ट्रॉन लूज करेगा, उससे ज्यादा कोई भी एटम लूज नहीं कर सकता, ठीक है। तो अगर लूज तीन ही करता है तो मैक्सिमम चार्ज कितना आएगा किसी भी कैटायन पे, प्लस थ्री ही आएगा। मिनिमम चार्ज कितना आएगा, प्लस वन ही आएगा। हम कैटायन की बात कर रहे हैं इसलिए पॉजिटिव की बात हो रही है यहां पर। ओके, अब ये चीज भी समझ में आ गई होगी आप लोगों को। तो हम आगे बढ़ते हैं। अब आगे हम डिस्कस करने वाले हैं अनायंस के बारे में और उनके फॉर्मेशन के बारे में। <clears throat> अनायंस की बात कीजिए तो नेगेटिवली चार्ज्ड ions को हम क्या कहते हैं, अनायन कहते हैं। These are formed when an atom gains one or more electrons. और ये कब बनते हैं, जब एक एटम एक या एक से ज्यादा इलेक्ट्रॉन को गेन करता है, ठीक है। फॉर्मेशन की बात कीजिए तो चलिए क्लोराइड आयन के फॉर्मेशन की बात करते हैं हम। क्लोरीन सीएल, एटॉमिक नंबर सत्रह, वैलेंसी वन, ठीक है। अब हम देखते हैं यहां पर क्या है कि दो एटम आपको के शेल में, एल शेल में आठ एटम, एम शेल में सात एटम। कितनी जरूरत है इसको ऑक्टेट पूरा करने के लिए? एक इलेक्ट्रॉन और चाहिए। अब एक इलेक्ट्रॉन के लिए सात को तो लूज करेगा नहीं ये, तो एक ये कहीं से गेन करेगा किसी दूसरे मेटल में से, और जैसे ये गेन करेगा अब इसके पास इलेक्ट्रॉन हो गए अठारह, लेकिन प्रोटॉन कम ही है, ओवरऑल चार्ज आ जाएगा इसके पास नेगेटिव वन। अब ये नेगेटिवली चार्ज हो गया और केमिकली स्टेबल हो गया, और इसका जो सिंबल लिखेंगे सी एल माइनस, ये क्लोराइड आयन का। अब इसमें एक चीज ध्यान रखिएगा कि इसमें नाम में चेंजेस आएंगे, जैसे क्लोरीन है तो अब एन हटा करके आपको क्लोराइड डीई लगाना पड़ेगा। सारे Non-Metals के साथ आपको यही करना, ध्यान रखिए Non-Metals आपको अनायंस बनाएंगे क्योंकि Non-Metals ही गेन कर सकते हैं। अब देखते हैं यहां पे तो एक था, यहां पे दो इलेक्ट्रॉन्स गेन हो रहा है। ऑक्सीजन आयन की बात करते हैं तो ऑक्सीजन ऑक्साइड आयन की बात करते हैं। Oxygen atom symbol zero, atomic number eight, valence electron छह, वैलेंसी दो। Non-Metals के केस में वैलेंसी क्या होती है? एट माइनस वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स, वही वैलेंसी होती है Non-Metals की। तो अब यहां पर हम देखते हैं कि दो आपको इलेक्ट्रॉन्स के शेल में और एल शेल में छह इलेक्ट्रॉन्स, कितने और चाहिए इसको? दो इलेक्ट्रॉन और चाहिए। तो ये क्या करता है? गेन्स टू इलेक्ट्रॉन्स और ऑक्टेट पूरा करता है। यहां पर नंबर ऑफ प्रोटॉन आठ ही है लेकिन इलेक्ट्रॉन बढ़ के दस हो गया, नेट चार्ज माइनस टू आ गया, तो ऑक्साइड आयन आप ऐसे लिखिएगा, ठीक है। तो यहां पर हम देखते हैं, sorry not plus but minus, okay ठीक है। तो यहां पर यह भी देख लिया हमने, यानी हमको यहां पर यह समझ में आ गया कि कैसे बनता है आपका कैटायन और कैसे बनता है एनायन। अब ये याद रखो कि एनायंस के केस में भी मैक्सिमम चार्ज माइनस थ्री होगा, मिनिमम चार्ज माइनस वन होगा, क्योंकि एक नॉन मेटल या एक एनायन की बात करें तभी बनेगा जब हम एक इलेक्ट्रॉन या दो इलेक्ट्रॉन या तीन इलेक्ट्रॉन, चार पे नहीं होता है, इसलिए मैक्सिमम चार्ज माइनस थ्री आएगा और मिनिमम चार्ज माइनस वन आएगा। अब ions जो है वो मिलते हैं जब, यानी कैटायन और एनायन जब मिलते हैं तो मिल करके आयोनिक बॉन्ड के जरिए Ionic Compounds बनाते हैं। फाइन, यानी कैटायन और एनायंस के मिलने से क्या बनता है? आयोनिक कंपाउंड बनता है, जिसको एक और नाम देते हैं हम इलेक्ट्रोवेलेंट कंपाउंड। फाइन, यानी कैटायन सिर्फ मेटल हो सकता है, अनायन सिर्फ नॉन मेटल हो सकता है। यानी ये याद रखो कि मेटल और नॉन मेटल जब भी मिलेंगे आयोनिक कंपाउंड बनाएंगे। फाइन, तो आयोनिक कंपाउंड का डेफिनेशन भी पता चल गया हमको कि compounds which are formed as a result of Chemical combination between metals and non metals are called ionic compounds. ऐसे कंपाउंड्स जो मेटल्स और Non-Metals के रिएक्ट करने पर, यानी कैटायंस और एनायंस के जुड़ने पर बनते हैं, हम उनको कहते हैं Ionic Compounds या इलेक्ट्रोवेलेंट कंपाउंड्स भी कह सकते हैं। एग्जाम्पल आप यहां पे देख सकते हैं, सोडियम क्लोराइड हो गया, पोटेशियम क्लोराइड हो गया, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड हो गया या कैल्शियम क्लोराइड हो गया। ये सारे आपको यहां पर क्या है, these are all ionic compounds, क्योंकि इसमें metal non metal, metal non metal, metal non metal, metal non metal, metal और नॉन मेटल मिल करके बना रहे हैं। मतलब अगर आप किसी कंपाउंड में मेटल की मौजूदगी देख रहे हैं तो आंख बंद करके आप कह सकते हैं कि भाई ये वाला कंपाउंड जो है ना Ionic Compound है। अब जरा हम इसके कैरेक्टरिस्टिक की बात करते हैं कि क्या फीचर्स हैं इसके, क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं इसके, ठीक है। Ionic Compounds की बात करें, they have solid crystalline structure. ये सॉलिड फॉर्म में होते हैं क्योंकि ions के बीच का जो आयोनिक बॉन्ड है बहुत स्ट्रांग होता है, वो कस के पकड़ के रखता है कंपोनेंट्स को, उसके, पार्टिकल्स को, इसलिए उनका सॉलिड क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर होता है। They have high melting and boiling points. Again high melting boiling point इसलिए है क्योंकि ये जो आयनिक बॉन्ड है, ये जो उनके बीच में जो कनेक्शन है, उसको तोड़ने के लिए हमको बहुत ज्यादा एनर्जी, बहुत ज्यादा काइनेटिक एनर्जी यानी हीट चाहिए होता है, इसीलिए इनका हाई मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट होता है। और they can act as electrolytes, यानी they can conduct electricity when dissolved in water. अब ये ions से बने हैं, ions फ्री इलेक्ट्रॉन्स की तरह काम करते हैं, यानी ions की मौजूदगी इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कराती है, तो ये इलेक्ट्रोलाइट की तरह भी काम करते हैं अगर आप पानी में इनको डिसॉल्व कर दें आप। These are soluble in water but insoluble in organic solvent like ether, alcohol. Ionic compounds पानी में आसानी से घुल जाएंगे, लेकिन ऑर्गेनिक कंपाउंड्स जैसे ईथर हो गया, अल्कोहल हो गया, उसमें नहीं डिसॉल्व होते हैं, ठीक है। तो ये कैरेक्टरिस्टिक्स थे Ionic Compounds के। आई होप इस वीडियो से आपको ions के बारे में, cations and anions, ionic compounds, उनके फीचर के बारे में पता चल गया होगा और इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आएगा आप उसको आसानी से बना देंगे। अगली वीडियो में हम फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए अपने दोस्तों में, फैमिलीज में, कॉलीग्स में, क्लासमेट्स में, और चैनल से जोड़िए लोगों को। तब तक के लिए thank you so much and have a nice day.